देवरिया के फतेपुर में हुए नरसंग हार को लेकर पूरे इलाके में गुस्से और गम का महौल है। लोगों, बेटियों और मासूम बच्चों पर हमला करने वाले भूमाफिया, कायर और नपुनसक है। अपने फेस्बुक पेच पर शलब मनित्र पाठी ने लिखा, मुखमंत्री योगी आतितनाज स्वाय में इस घटना पर नजर रखे हुए हैं। प्रमुक सचिव, ग्रिह संजय प्रशाद, इस्पेशल डीजी प्रशांत कुमार और एडीजी गोरकपुर अखिल कुमार के निरंतर संपर्क में हूँ। भुमाफिया और अपरादियों के विरुद्ब नर्नायक जंग लड़ी जाएगी, वो बचिंग नहीं, चाहे वो किसी भी सियासी सरपरस्ती उन्हें मिली हुई हूँ। देवरिया के फतेपुर में ग्राम सभकी जमीन पर कबज़ा करके कैसे आलिशान मकान बना और अवयद मकान किस प्रकार अब तक बचा रहा, इसमें जाच के साथ ही प्रभावी कारवाई होगी। ऐसी कारवाई जो नजीर बने, ये घटना कता ही सोयकार नहीं। एक और सोसल मीडिया पोस्ट लिखते हुए शलममनी तरपाथी ने कहा, देवरिया फतेपुर की घटना में इंसाफ को अंजाम तक पहुचाने के लिए, आज स्वरगी सत्प्रकाश दुबे के बेटे देविश दुबे, समाज के प्रभुध जनों, अधिवक्ताओं, वरि लड़ाई लड़ने का प्रण लिया है, हम सभी को विश्वास है कि मानिय मुखमंतरी के नितुत में भू माफिया की कमर तोड़ दी जाएगी और दुबे परिवार को हर हाल में इंसाफ मिलेगा, इसके लाव एक और पोस्ट जो उनकी वायरल हो रही है, उसमें उन्होंने लिखा, प्रेम यादो वो भू माफिया था, उसने ग्राम सभा की जमीन कबजाई, वन विभाग की जमीन कबजाई, इसकूल की जमीन कबजाई, खुद समाजवादी पार्टी का नेता था, जिला पंचाय सदसरहा, उसकी मा ग्राम प्रधान थी, उसने सत्र प्रकाश प्रेम चंद यादो की जान चली गई, और इसी के बाद उनके समर्धकों ने सत्र प्रकाश दुबे के पूरे परिवार की जान ले ली, इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही हो, बन इंडिया हिंदी के साथ